तुम्हें कितनी बार बताया है मेरे तयार होने से पहले मेरा नास्ता तयार हो जाना चाहिए साधी के 25 सालों बाद भी मुझे क्यों बार बार एक ही बात बतानी पड़ती है लता तुम्हें क्या है तुम तो अराम से घर पर रहोगी मुझे काम पड़ जाना पड़ता है रखना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा आज भी प्रसांत का पारा छड़ा हुआ था इन कटू सब्दों में अपना गुस्सा उतारते हुए गीला तौलिया कुर्सी पर फैकते हुए प्रसांत गुस्से से लता की तरफ देखने लगा लता के लिए प्रसांत का ये वेवजह का गुस्सा कोई नई बात नहीं थी वह महीने में तीन चार बार ऐसे ही लता पर बरस पड़ता था पहले पहले लता उसका विरोध किया करती थी लेकिन जब कई सालों तक प्रसांत में कोई बदलाब नहीं दिखा तो लता ने खुद को ही बदल दिया अब प्रसांत के कुछ भी कहने से लता को कोई फर्क नहीं पड़ता था प्रसांत की हर बात वो चुपचाप सिन नीचे जुकाए सुर लेते थी साधी के पास साल बात तक लता ने पूरी कोशिस की थी कि प्रसांत को बदला जाए लेकिन फालतू का गुस्सा करना और बाद में लता को भला बुरा कहना यह मानो जैसे उसकी आदत बन गई थी कोई भी बाद विवाद होता तो प्रसांत सीधा लता को बोल देता अगर मैं तुम्हें अच्छा नहीं लगता तो क्यों नहीं चली जाती अपने माई के क्यों रहती हो मेरे साथ इतना सब कुछ होने के बावजूद लता प्रसांत के साथ रहती थी क्योंकि उसे अपनी बेटी की फिक्र थी और वह जाती भी तो कहां अपने बूढे हो चुके मावाप को इस उम्र में परिशान करना वह नहीं चाहती थी समाज और लोग क्या कहेंगे यह भी तो उसे देखना था वह इतनी पड़ी लिखी भी तो नहीं थी कि खुद जाकर कोई नौकरी कर सके और अपना और अपनी बेटी का पालन पोसन कर सके लता को अपनी फिक्र नहीं थी उसको फिक्र थी तो बस अपनी साधी लायक हो रही बेटी की लता नहीं चाहती थी कि पती पत्नी के जगड़े की बजह से काव्या डिस्टर्ब हो काव्या की पढ़ाई पूरी हो चुकी थी उसके लिए अब साधी के रिष्टे आने लगे थे क्याई रिष्टों को काव्या ठुकरा चुकी थी दो तीन महीने बाद एक अच्छा रिष्टा आया रिष्टेदारों और पहचान के लोगों ने भी लड़के के बहुत गुरगान किये थे प्रसांत एक साम अपनी बेटी के पास बैठ कर उसे बताने लगा काव्या बहुत अच्छा लड़का है पढ़ा लिखा है बड़ा घर है बहुत अच्छी नौकरी है ऐसे रिष्टे बार बार नहीं आते बेटा इस बार मना मत करना काव्या अपने पिता से ज़्यादा बात नहीं करती थी सायद डरती थी या सायद नफरत करती थी लेकिन आज वो अपनी पूरी हिमत इखटा कर बोली मुझे अभी साधी नहीं करना है पापा मैं नोकरी करना चाहती हूँ खुद अपने पैरों पर खड़ी होना चाहती हूँ हाँ तो उसमें क्या बड़ी बात है मैंने लड़के से बात की है वह तुम्हें किसी बात के लिए नहीं रोकेगा तुम साधी के बाद भी नोकरी कर सकती हो वह तुम्हें नोकरी के लिए परमीसन दे देगा परसंत बोला मेरा नोकरी करना या ना करना उसकी परमीसन पर क्यों डिपेंट रहेगा पापा काब्या ने पूछा मैं कह रहा हूँ न तुम्हें किसी भी चीज की कमी नहीं होगी, वहाँ, ऐसे रिष्टे बार बार नहीं आते, इसे ठुकराओ मत, बहुत खुस रहोगी तुम वहाँ, प्रसांत बोला पापा क्या मैं उतनी ही खुस रहूंगी, जितनी मम्मी इस घर में खुस है, काव्या ने तंज कस्ते हुए कहा आज तुम्हारी जवान को जादा नहीं चल रही, प्रसांत गुस्से से आँखें बड़ी करते हुए बोला पापा मुझे साधी ही नहीं करनी है, क्योंकि साधी के बाद अगर वह लड़का आपके जैसा निकला, तो मैं क्या करूंगी मुझे आपके जैसा जीवन साथी नहीं चाहिए, जो बिना बात के मुझे पर हमीशा चिलाए मुझे कुछ भी अपनी पसंद का लेना हो, तो दस बार सोचना पड़े, कहीं वह नाराज न हो जाए मेरी तव्यत कैसी भी हो, उसे परवा ना हो, रोटी थोड़ी सी मोटी बन जाए, तो घड़ सर पर उठा ले उसकी चैक बुक ना मिले, तो भी मेरा दोस निकल ले, और हर छोटी मोटी बात पर मुझे माय के जाने के लिए कहे, काव्या ने अपना दिल खाली करते हुए, पापा से सब कह दिया प्रसांत का गुस्सा सातवे आस्वान पर था, लेकिन उसके मुह से एक सब्द भी नहीं फूट रहा था, वो काव्या की बाते सुन रहा था, काव्या उतना ही बोल कर चुप नहीं हुई, आज पहली वार वहे अपने पापा के सामने इतना कुछ बोल रही थी, पापा आप अपने ऑफिस का गुस्सा बिना सोचे समझे मा पर उतार देते हैं, कभी इस बात की परवह भी की नहीं करते कि उन्हें कैसा लगता होगा, आपकी बाते सुन सुन माने अपना स्वाभिमान खो दिया, प्रसांत आज पहली बार अपने किये बरतावों को महसूस कर रहा था, वो इतना ही बोल पाया, जो तुम्हारा मन है, वो करो, मैं तो इतना बोरा हूँ ना, काभ्या ने प्रसांत का हाथ पकड़ार बोली पापा, मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दो, क्या आप चाहोगे कि मेरा पती आपके जैसा हो, अगर आपका जवाब हाँ हैं, तो क प्रसांत कुछ भी ना बोल पाया, और वहाँ से चुपचाप बाहर चला गया, आज उसे लता के सामने जाने में सर्म आ रही थी, चलते चलते उसकी आँखों से आँसु बह रहे थे, प्रसांत ने आज से अपने आपको बदनने का निश्चे किया, अगले दिन से लता ने अपने पती में काफी बदलाब देखा, वह सोचने लगी कि जो हिम्मत कावया ने दिखाई है, वह हिम्मत अगर मैं पहले ही दिखा देती, तो सायद आज परिष्टे थी, कुछ और होती, अब कावया पढ़ लिखकर अच्छी नौकरी करने लगी थी, और तीन साल बाद उ उसके लिए एक अच्छा रिस्ता आया, और उसकी विदाई पर पिरसांत बोला, बेटा तू हमेशा खुस रहेगी, क्योंकि तेरा पती तेरे बाप जैसा नहीं है, पिरसांत की यह बास सुनकर लता और कावया की आँखों से आंसू बहने लगे, दोस्तों, अगर आपको य दिया जाता है, लेकिन वह सतंतरता नहीं दी जाती, जो उन्हें देनी चाहिए, उन्हें बच्पन से ही बताया जाता है, कि वह पराया धन है, इसकूल से आने में देर हो जाए, तो पिटाई मिलती है, मुबाइल पर बाते करते हुए दिख जाए, या खिड़की पर जहांक सकते हुए दिख जाएं, तो सक किया जाता है, मावाब का घर तुम्हारा नहीं है, पती का घर ही तुम्हारा घर है, जीवन भर यह बाते बता कर उन्हें सुसराल भील दिया जाता है, और एक दिन किसी छोटे मोटे जगडे में सुसराल वालों से उन्हें सुनना पड़ता ह कि इस घर को छोड़ दो और माय के चली जाओ अब आप ही बताओ दोस्तों ऐसी इस्तरियों का सच्छा घर कौन सा है आखिरकार वह किस घर को अपना कहें